हई लो एब्रवन तो आज हम बात करने वाले हैं डी सेंटरलाइज़ एक्स्चेंज याने टेक्स के बारे में तो इस प्रम इसको जाने के लिए वीडियो के एंपक बने रही हुए लेकिन डी सेंटलाइज को समझने से पहले हम सेंटलाइज्व के में थोड़ी बात कर लेखते हैं कि सेंटरलाइज़ेशन और सेंटरलाइज क्या होता है तो सेंटरलाइज एक्सचेंज जैसे बाइनांस कोई बेस यह वह प्लेस जहां आप अपने कोई और टोकन को बाइस सेल और ट्रेड के लिए यूज़ करते हैं मान लो आप बिटकॉइन बाय करना चाहते हों तो आपको इसमें करना क्या होता है आपको अपने एक्सचेंज पे जाना होता है अपनी डिटेल्स देनी होती है और कुछ कैश आपको डिपोजिट करवाना होता है अब यह जो सारा प्रोसेजर है यह जो सारा प्रोसेस है इसमे जो एक्सचेंज है तो यह आपके अकाउंट में शो होने वाली है क्योंकि आपने जो डिपोजिट करवाए है तो यह एक्सचेंज आपके अकाउंट में यह ट्रांजेक्शन शो होगी और इस एक्सचेंज से आप ट्रेड कर सकते हो दूसरे टॉकन के लिए लेकिन इसका एक drawback है कि आप इन bitcoins को hold करके नहीं रख सकते हों क्योंकि आपके बिहाफ पे इसको आप नहीं वल्ले की centralized authority central authority monitor करेगी वो इसे operate करेगी क्योंकि government पे आपने trust किया है ना क्योंकि यह centralization है तो आपके जगा पे वो इसे monitor करेगी और कोई trade जो आप करेंगे इसमें जैसे कि bitcoin को ethereum के लिए swap करना तो यह चीज ब्लॉक्चेन में नहीं होगी और इवन आपके जो private keys हैं इनको भी centralized exchange ही control करने वाले अब on the contrary बात करते हैं decentralized की तो decentralized exchange जाने कि DEX भी कहते हैं जिसे यह smart contract का use करता है और users को allow करता है वो अपने funds की custody अपने पास रख सकते हैं जो कि traders है वो DEX की use से blockchain में जो smart contracts होते हैं उनसे interact कर सकते हैं अब यहाँ पर एक बहुत benefit है इसका कि आपको किसी middleman की किसी central authority की जुरूरत नहीं है ना आपको किसी पर trust करना है ना ही आपको किसी verification की जुरूरत है और क्यूंकि यह smart contracts based हैं तो आपकी हर transactions blockchain में store होती है अब अगर बात करें इसके benefits की तो इसके काफी सारे benefits भी है इस term के decentralized term case जैसे की पहला तो यह है क्योंकि DEX जो है decentralized trade के सारे funds traders के अपने wallet में store होते हैं तो यह hacking risk को reduce कर देता है कम कर देता है दूसरा यह है कि इसको use करने के लिए आपको किसी personal information को verify करवाने की जुरूरत भी नहीं होती क्यूंकि obviously keys आपके पास है आप कंट्रोल कर रहें तो आपको verification की need नहीं अब थाड़ी है कि यह peer-to-peer marketplace है तो इसमें किसी middleman की involvement नहीं होती है कि कोई central authority से control नहीं करेगी आप खुद करेंगी centralized exchange की तरह इसकी transactions को time नहीं लगता यह speedy transactions आपको provide करता है और इसके अगर another benefit की बात करूं तो किसी भी personal information की यहां पर जुरूरत नहीं होती most popular DEX का यारी की decentralized का use करने के लिए and कोई भी इसे easily use कर सकता है बस आपको इसके लिए smartphone और internet connection चाहिए होता है और आप trade कर सकते तो यह थी term about decentralized or decentralization exchange I hope you like this video as the information के लिए जुरे रहे हमारे चैनल फिंस्टीट के साथ stay tuned until next update